दोस्तो टेलीग्राम पर टेलीग्राम गुरूप के लिए तो आपको काफी सारे बोट मिल जाएंगे जिनका यूज़ करके आप अपने टेलीग्राम गुरूप को एक सूपर गुरूप बना सकते हैं लेकिन दोस्तो टेलिग्राम चैनल के लिए कुछ ही बोट आपको टेलिग्राम पर मिलते हैं जिन में से एक के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जिसका यूज यदि आप अपने टेलिग्राम चैनल में करते हो तो आपका टेलिग्राम चैनल एक सूपर चैनल की तरह काम करेगा नमस्कार दोस्तो मैं मंदीप सर्मा आर्टेक में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बतन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजे बैल आइकन दबा कर और पर क्लिक कर लीजे क्योंकि इस चैनल पर इस तरह की वीडियो आती रहेंगी और उनकी notification आपके पास पहुंसते रहेंगी तो दोस्तों जादे देना करते हुए डारेक्ट चलते हैं हम उस boat पर जीसका use आप अपने टेलिग्राम चैनल में कर सकते हैं तो यह देखे दोस्तों यहाँ पर मैं इस boat पर आ चुका हूँ इस पर क्लिक करके आपको क्या करना है आपको इस boat को अपने टेलिग्राम चैनल में add कर लेना है और admin भी बना देना है मैंने पहले से ही बनाया हुआ है तो आप इसको करने काफी आसान है ज्यादा चीज़े इसमें नहीं करनी पड़ती है डायरेक्टी हो जाती है तो दोस्तों यहाँ पर यह देखे मैं my channel पर क्लिक करूँआ जब आप भी अपने telegram channel में इस boat को add कर लोगे तो यहाँ पर आ करके आपको my channel पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद आपके channel का नाम यहाँ पर आ जाएगा उस पर क्लिक करना है जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ options आएंगे जैसे कि यहाँ पर देखिए सबसे पहला option है status का यदि आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सामने आपके telegram channel का सहरा व्योरा आ जाता है कि आपने क्या-क्या चीजे क्या-क्या settings अपने telegram channel में enable की हुई है इस boat द्वारा अब दूसरा option आपके मिलता है settings का settings आप तभी कर सकते हैं जब कोई post आप अपने telegram channel में करते हो तो इस boat पर भी एक message आता है setting करने का तो यह वो option है जिस पर click करके आप अपने post के setting कर सकते हैं अगला है आपर दोस्तो repetitive message यानि दोस्तो यदि आप अपने telegram channel में कोई message डालते हैं कोई content डालते हैं और आप चाहते हैं कि यह content हर आदे घंटे बाद आपके telegram channel में automatically post होता रहे या फिर हर एक घंटे बाद post होता रहे या फिर हर एक दिन बाद post होता रहे तो आप इस option पर click करके ऐसा अपने telegram channel में कर सकते हूँ अगला हता है schedule pins यदि आप कोई post अपने telegram channel में डालते हूँ और आप चाहते हूँ कि यह post automatically कुछ time बाद अपने आप ही मेरे telegram channel में pin हो जाए यह देखे इस तरह से आप देख सकते हैं इस तरह से pin हो जाए तो आप इस option पर click करके वो time set कर सकते हूँ जैसी आप time set करेंगे तो उस time पर आपकी post अपने आप ही pin हो जाएगी तो दोस्तो आप इस option का use करके ऐसा कर सकते हैं अपने telegram channel में अगला option आपको यहाँ पर मिलेगा schedule duration का यदि आप कोई content अपने telegram channel में डालते हैं और आप चाहते हैं कि यह जो content है यह जो post है मेरे telegram channel से automatically कुछ time bar delete हो जाए तो आप इस option पर click करके ऐसा अपने telegram channel में कर सकते हैं अगले जो दो option आते हैं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं दो जो option आएंगे यह option के बारे में मैंने पहले से ही बताया हुआ है आपको इनके बारे में एक i button में video मिल जाएगी उस video को देख करके आप इनके बारे में समझ सकते हैं अगला option आपको मिलता है set welcome text का जो दोस्तों मैं आगे बताऊंगा कि आपको कैसे set करना है welcome message अपने telegram channel में अगला option आपको यहाँ पर मिलता है reset setting का यदि दोस्तों आपने काफे सारी setting अपने telegram channel में इस support द्वारा कर लिए और आप उन सभी को reset करना चाहते हैं यानि द्वारा से set करना चाहते हैं तो आपको इस पर click करके सारी की सारी setting को reset कर देना है अब बात करते हैं कि आपको कैसे अपने telegram channel में welcome message को set करना है यानि यदि आप चाहते हैं कि जो भी आपके telegram channel में add or join हो तो उसके लिए आपके telegram channel में एक welcome message आना चाहिए automatically तो आपको क्या करना है तो यहाँ पर आपको अपना वो message लिख देना है जो आप welcome message में चाहते हो यसे यहाँ पर मैं एक welcome message लिख देता हूँ welcome message को लिखने के बाद आपको simply इसको send करना है और नीचे आपको एक done का option मिलेगा इस पर आपको click कर देना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो आपके telegram channel में welcome message set हो जाएगा अब जब भी आपके telegram group में कोई नया बंदा join होगा तो उसके लिए आपके telegram channel में set किया हुआ welcome message automatically upload हो जाएगा send हो जाएगा इस बोट दुवारा तो दोस्तों यह एक बोट था जिस बोट का use करके आप अपने telegram channel में काफी चीज़े कर सकते हैं अपने telegram channel को interesting बना सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम करते हैं इस वीडियो को यहीं पर खत्म मिलते हैं next वीडियो में यदि य शेयर करें और comment करके मुझे जरूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी